चेतावनी, कुआं ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएं में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआं बनाने वाले का क्या दोष? हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी जानकार से सलाह जरूर लें।
ॐ नमः शिवाय। बहुत से साधक व साध्वी मुझे कमेंट करते हैं और कमेंट में बोलते हैं कि गुरुजी कोई ऐसा मंत्र बताइए जिससे कि आकस्मिक धन लाभ हो सके या तुरंत मुझे जो मेरी स्थिति है उसमें परिवर्तन आए और मुझे धन के मामले में कभी कोई कमी ना रहे, मैं किसी भी प्रकार से कभी भी धन के मामले में पीछे ना रहूं, कहीं ना कहीं से कोई रास्ता बने और मेरे पास धन आता रहे। कोई ऐसा चमत्कारी मंत्र बताइए जो वाकई ही काम करता हो, क्योंकि मैंने पहले बहुत सारे ऐसे मंत्र जाप किए हैं लेकिन मुझे कोई फ़ायदा नहीं मिला। तो ऐसे साधकों के लिए या ऐसी साध्वियों के लिए मैं एक बहुत ही चमत्कारी मंत्र बता रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस मंत्र को मैं खुद भी जाप करता हूँ और सुनता भी हूँ। और ये मंत्र इतना इफ़ेक्टिव है कि अगर इसको एक अवधि तक रोज़ जपा जाए या रोज़ जाप किया जाए तो आपको बोलने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ये बहुत ही चमत्कारी ढंग से आपको धन, संप्रदाय इत्यादि लाभ पहुंचाएगा। बस ज़रूरत ये है कि आपको धैर्य रखना है, क्योंकि इस संसार में कुछ भी पाने के लिए धैर्य रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप जल्दीबाजी में करेंगे तो आपके पास जो है वो भी चला जाएगा। मंत्र को आप ध्यान से सुन लीजिए और लिख लीजिए। ये मंत्र पैसे के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। जिन लोगों को पैसे की ज़रूरत है, जो लोग चाहते हैं कि उनके पास धन की कभी कमी ना रहे, तो इस मंत्र को लिख लीजिए और याद कर लीजिए, क्योंकि एक दो बार में आपको रिज़ल्ट नहीं आएगा। आपको इसमें कई माला जपनी पड़ेगी। 108 की माला ले लीजिए और माला कोई भी हो, रुद्राक्ष की हो तो भी चलेगी, आप तुलसी माला भी ले सकते हैं, कोई भी माला ले लीजिए और आपको उसको जपना। अगर माला नहीं ले सकते तो क्वांटिटी याद रखिए या संख्या याद रखिए कि आपको कितनी संख्या में मंत्र का जाप करना है। और मंत्र जाप करते समय एक गिलास पानी आगे रखें और मंत्र का जाप करें। एक माला, सिर्फ एक माला ही करनी है और उसके बाद उस पानी को पी लीजिए। 41 दिन के बाद आप अपनी कंडीशन देखिएगा, आपको बहुत बड़ा रिजल्ट मिलेगा। अगर बड़ा ना मिला तो छोटा तो ज़रूर मिलेगा, और अगर आप सही तरीके से करेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी अच्छे रिजल्ट्स मिलने लगेंगे। यह जो मंत्र है ये बहुत ही दुर्लभ है और इस मंत्र के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। और क्योंकि आप लोगों ने ये डिमांड की थी कि मैं ऐसा मंत्र बनाऊं जो धन से संबंधित हो, तो आज मैं आप लोगों को यही मंत्र दे रहा हूँ।
उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मंत्र पसंद आएगा और साथ ही साथ आप इससे भरपूर लाभ उठाएंगे। मंत्र ध्यान से सुनिएगा और लिख लीजिएगा। मंत्र कुछ इस प्रकार है।
सर्व बाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशयः।
इस मंत्र को आपको सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जपना है। यदि ब्रह्म मुहूर्त में नहीं जप सकते तो फिर आप इसको संध्या काल में जप सकते हैं। अगर संध्या काल में भी नहीं जप सकते तो आप इसको कभी भी मन में जाप कर सकते हैं या अपने सामने अपने इष्ट की तस्वीर रख के जाप कर सकते हैं। अगर इष्ट की तस्वीर नहीं है तो आप मोबाइल फ़ोन में भी या डाउनलोड करके भी इष्ट की तस्वीर को सामने करके कर सकते हैं। लेकिन उपकरणों में, अगर आधुनिक उपकरणों में ये करेंगे जैसे मोबाइल वगैरह में, तो उतना प्रकंपन या उतनी ऊर्जा नहीं बन पाएगी कि वो आपके लिए काम करे। तो अच्छा होगा कि आप आंखें बंद करके ही इष्ट का ध्यान लगाएं और ये प्रार्थना शुरू करें, मंत्र जाप करें। आप देखिएगा ऐसा चमत्कारी ढंग से आपके पास धन आना शुरू होगा। आप सोच भी नहीं सकते उस माध्यम से धन आएगा और आपको हंसी आएगी कि ये क्या हो गया। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं आपसे सच कह रहा हूँ। आप एक बार आजमा के देखिए, आप खुद बोलेंगे कि सच में मतलब चमत्कार हो जाएगा आपके जीवन में, साक्षात चमत्कार। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इस मंत्र को जाप कीजिए। और लोग मुझसे बहुत सारे एक ही वीडियो पे क्वेश्चन पूछते हैं, जो मैंने अपने घास वाली वीडियो बताई थी कि अपनी इच्छा को मांगने के लिए घास में गांठ लगानी है, तो उसमें दोनों हाथों से गांठ लगानी है। मैं बता देता हूँ आपको, कोई टाइम नहीं है उसमें, आप कभी भी जाके लगा सकते हैं, बशर्ते ये कि उस घास के ऊपर कोई पैर रख के ना चला जाए और वो दूर होना चाहिए घास, मतलब किसी जंगल में अगर हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और रही आज के मंत्र की बात, तो इसको जाप करिए और मेरा आशीर्वाद आपके साथ है। आपका प्यार यूं ही मिलता रहा तो मैं आपको एक एक चमत्कारी मंत्र एक एक छांट छांट के दूंगा और आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा, ऐसी मेरी मनोकामना है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़े रहिएगा मेरे साथ durlabh samgri में। ओम नमः शिवाय।